जहाँ एक तरफ सपना को इतना सब कुछ झेलना पड़ा और अपने रिश्तों से इतनी सारी चीज़ों का सामना करना पड़ा, वहीं बनाए हुए कुछ चंद दिनों के रिश्तों से उसको इतना ज़्यादा सहारा मिला है कि क्या ही बताएं, जिनकी वजह से आज सपना सरवाइव कर पा रही है, हिम्मत के साथ फिर भी खड़ी होने की कोशिश कर रही है और लगातार कोशिश पे कोशिश करे जा रही है, क्योंकि ऐसे लोगों का उनको ना केवल सपोर्ट है बल्कि उनसे हर तरह से उनकी हेल्प करने के लिए वो एवरी सपना के साथ खड़े हुए हैं। मैं बात कर रही हूँ उनकी मम्मी और भाई की नहीं, वो तो अपने हैं ही, वो तो अकेला छोड़ ही नहीं सकते सपना को। मैं बात कर रही हूँ कुछ और लोगों की। आइए कौन है वो जानते हैं। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। तो आपने कल का सपना का व्लॉग तो देख ही लिया था, जिसमें उन्होंने अपनी नई अपडेट दी है कि उनको फाइनली फ्लैट मिल गया है और वहीं पर ही मिला है, ग्वालियर में ही, और जहाँ पर अच्छा स्कूल भी मिल गया है। और प्लस सबसे अच्छी बात, जो उनकी बहुत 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 ज़्यादा ख़ास उनकी जो दोस्त है, उनकी मॉरल सपोर्टर है, या यूँ कह लो कि आजकल उनकी बैकबोन बनी हुई है, वो वहीं पास में रहती है, थोड़े ही डिस्टेंस से, यानी कि जब सपना को उनकी ज़रूरत होगी तो वो पलक झपकते ही उनके पास जा सकती है। फ़िलहाल तो वैसे उनकी मम्मी उनके पास है और उनकी बुआ की बेटी भी उन्हीं के पास है जो बोल सुन नहीं सकती है, और धीरे धीरे अपनी लाइफ को पटरी पर लाने की कोशिश कर रहे हैं। चीज़ें जो हैं वो लाइट हो रही हैं। तो जो उनकी सहेली है, मैं बात कर रही हूँ उनकी सहेली की यानी शिवी की, जिन्होंने अपने यूट्यूब चैनल पर कुछ और नई अपडेट्स दी हैं, कुछ और चीज़ें बताई हैं। उन्होंने ही बताया है कि जब सपना वहाँ से आई थी तो उन्होंने कॉल किया था कि ऐसे ऐसे मैं यहाँ से जो है शिफ्ट हो रही हूँ, मुझे घर की तलाश है, मुझे यहाँ से निकलना है। तो हमने जो है फटाक से उनको यहाँ पर अपने यहाँ पर बुलवा लिया। वहाँ से उनकी मम्मी और उनके भाई चले गए थे, सामान वगैरह से उन्होंने बस वो सिर्फ अपना वही सामान लेकर आई हैं जो सामान उनको अपने इंस्टाग्राम से मिला है या उनको जो है उनके अपने कोलेब्रेशन में मिले हैं या फिर उन्होंने अपने आप से खुद से परचेज़ किया है। बस वो वही सामान अपनी ज़रूरत का सामान लेकर आई है जो कि उनकी मम्मी ने और उनकी बहन ने उनको वो वहाँ पे पैक करा दिया था और वो पैक करा के बस वही सामान को वो साथ में लेकर आई हैं। वो सामान जो खड़ा हुआ था वो इनकी फैक्ट्री में खड़ा हुआ था, यानी कि शिवी की फैक्ट्री में खड़ा हुआ था। तीन दिन से वो उनके पास थी। वो बहुत ज़्यादा टूटी हुई भी थी, चिंता में भी बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि अपना घर छोड़ देना इतना आसान नहीं होता है, सर्वाइव करना, घर ढूंढना होता है, प्लस सिक्योरिटी भी चाहिए होती है, प्लस बच्चियों का साथ है, प्लस ये भी होता है कि अब तक वो कभी अकेली नहीं रही है, लेकिन अब उसको अकेले भी रहना होगा। लेकिन हाँ, ये बहुत सारी चीज़ें हैं कि जिन चीज़ों की बाउंडेशन में वो पहले थी वो बाउंडेशन अब नहीं रहेंगी और अब वो खुलकर पूरा फोकस अपने चैनल पर कर सकती हैं, पूरी मेहनत के साथ वो काम कर सकती हैं और वो पूरी डेडिकेशन के साथ मेहनत करके अपने चैनल को बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो कर सकती हैं। लेकिन इसमें नुकसान किसका हुआ? देखिए, मैं अगर दोनों तरफा की बात कहूँ तो मैं उनको भी अवॉइड नहीं कर सकती कि वो भी बूढ़े माँ बाप हैं, उन्होंने अपने बच्चे खोए हैं तो दुख उनका भी कम नहीं है। लेकिन अगर वो थोड़ी सी समझदारी से, थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग से काम लेते तो क्या ये जो धीरे धीरे करके जब बच्चियाँ बड़ी हो रही थी तो क्या वो बच्चियाँ अपने दादा दादी का सहारा नहीं बनते? क्या उनका वक्त नहीं कटता अपनी बच्चियों के साथ? डेफिनेटली हमने व्लॉग्स में अक्सर देखा है कि वो जो पोतियाँ हैं वो वहीं खेलती रहती थी।
अब क्या करेंगे बूढ़े माँ बाप अकेले होके? चलो उन्होंने ठीक है साजिश की, साजिश के तहत उन्होंने पहले वहाँ से अंशु को गायब किया एंड then उस उन्होंने फिर जो जब इतने लड़ाई झगड़े सब हुए तो फिर उन्होंने भी फैसला लिया। वैसे सही बात तो यही है कि ये अपना खुद का फैसला था इनका सपना का वहाँ से मूव ऑन करने का, क्योंकि देखिए वहाँ गंदगी में रहने का कोई मतलब नहीं था। अगर वहाँ पे रहना जीना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो रहा था तो मुझे नहीं लगता कि उन्होंने घर से निकाला होगा या उन्होंने ये कहा होगा कि तुम घर से चली जाओ। हाँ, लेकिन गलती ये बहुत बड़ी है कि उन्होंने रोका भी नहीं है। उन्होंने ये नहीं कहा कि नहीं बहू तुम अपना घर छोड़कर क्यों जाओगी, जितना घर हमारा है उतना ही घर तुम्हारा भी है ये, और इन बच्चियों का भी है, इन बच्चियों को बिना घर के मत करो, बेघर मत करो। मैं ये नहीं कह रही कि वो बूढ़े माँ बाप उनसे माफ़ी मांगे या उनके बूढ़े, पर वो अपना हक तो जता सकते थे। भाई चार पाँच साल उसकी शादी को हो गया कि चार पाँच साल में वो इतना भी हक नहीं रख सकते थे कि वो डांटते या कुछ भी कहते या प्यार से या जैसे भी कहते या मनाते, ये कहते कि बहू तुम घर छोड़कर मत जाओ, चार बर्तन होते हैं खटकते हैं, आज हमारा वक्त ठीक नहीं है, कल हमारा वक्त मिलकर अच्छे से आ जाएगा तो हम जो है साथ में मिलकर इस वक्त को काटेंगे। तो ना केवल बूढ़े माँ बाप को सहारा मिलता, सपना को भी सहारा मिलता और हंसी खुशी वो रह सकते थे, क्योंकि देखो बूढ़े माँ बाप हैं, दोनों बच्चे खो दिए, वो दुख कम नहीं है उनका भी, मैं डिनाई नहीं करी कि उनका दुख कम है, लेकिन वो फिर भी एक के बाद एक के बाद गलतियाँ किए जा रहे हैं। उनकी बातों से, उनकी रिकॉर्डिंग से साफ समझ में आ रहा था कि वो कितना कैजुअल ले रहे थे इन सारी चीज़ों को, मतलब उनकी आवाज़ में मुझे दर्द महसूस नहीं हुआ, सही बताऊँ तो। तो वहीं सपना ने भी अपना हक मांग के कुछ गलत नहीं किया है भाई, वो अपनी बच्चियों के लिए अपना हक मांग रहे। बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि अगर सपना को कुछ नहीं चाहिए था और उस गंदगी में से वहाँ से निकलना था तो फिर वो इतनी कड़क आवाज़ में इस तरह से वो भी तो नहीं झुक रही थी ना, वो भी तो अपना सारा सामान मांग रही थी, तो भाई क्यों ना मांगे वो सामान जो उसके शौहर ने उसको दिया है, जो उसके हस्बैंड उसके लिए लेकर आए थे, या उसने जो अर्न किया है, या उसने अपना अर्न करके जो इनको दिया है। अगर इन्होंने घर रख लिया है, जो भी जिम है वो भी रख लिया है, गाड़ी भी उनकी रख ली है, मथुरा वाला घर भी रख लिया है, और अगर ऐसा ही था तो कम से कम वो ये कह सकते थे कि कोई बात नहीं, तुम मथुरा वाले घर में शिफ्ट हो जाओ, तुम वहाँ रह लो, वो भी तो तुम्हारा घर है, अगर तुम्हें यहाँ नहीं रहना, जब तक तुम्हें वहाँ पर रहना है तुम वहाँ रह सकते हो, जब तुम्हें लगे तो तुम अपने घर लौट आना, अगर तुम्हें वक्त चाहिए तो। ये होती है एक समझदारी वाली बात एक बूढ़े माँ बाप से, और एक उनसे भी कि जो टूटे हुए हैं, हो सकता है उनके दिमाग में भी बहुत सारी चीज़ें चल रही हो, क्योंकि ये भी तो सही बात है ना कि हमने एक तरफ का पक्ष सुना है, दूसरी तरफ का पक्ष नहीं सुना, लेकिन जितना भी एक तरीके से पक्ष सुना है उसमें हंड्रेड परसेंट ये लग रहा है कि गलती तो उन्होंने की है, गलत तो वो है, लेकिन ये तो नहीं कह सकते ना कि भाई वो जब तक अपना पक्ष सामने ना लेकर आए। तो भाई मैं तो पिछले ब्लॉग में भी यही कहा था, पिछले पॉडकास्ट में भी यही बोला था कि आप भी अपना पक्ष सामने रखो। अगर हम एक तरफ का पक्ष सुन रहे हैं जो कि हमें सुनने में बिल्कुल ये लग रहा था कि हंड्रेड परसेंट वो लोग गलत हैं, मार पिटाई करना, लड़ाई झगड़ों में ना बचाना, फिर उसके बाद बहू को जाते हुए ना रोकना। हम ये नहीं कह रहे कि उन्होंने निकाला है, लेकिन ये भी तो नहीं है ना कि उन्होंने रोका भी तो नहीं है ना, जाने क्यों दिया? क्या वो बच्चियों के बिना जी पाएंगे? क्या वो अपनी बहू के बिना जी पाएंगे? क्या इतने दिन में इतनी सी भी बॉन्डिंग नहीं हो पाई, इतना सा भी प्यार मोहब्बत नहीं हो पाया? हाँ, उस पर यकीन करने का मन इसलिए कर रहा है क्योंकि जब उन्होंने इतने दिन उस लड़की को पाल कर, जो अपनी भतीजी रखी हुई थी उनकी सास ने, अपनी भतीजी को पाल कर उस घर की बेटी बनाकर उसको जाने पर मजबूर कर दिया या उसको भेज दिया। अब वो प्लानिंग से भेजा है या किसी मकसद से भेजा है या सचमुच में उसको हटा दिया है कि ये हट जाएगी तो सपना कमज़ोर पड़ जाएगी, तो उसको हम अच्छे से दबा लेंगे फिर, क्योंकि वो दोनों मिलकर अपना दुख सुख बांट लेती थी और हर जो जख्म दिया जाता था उससे वो उभर जाती थी। तो उन्होंने सोचा कि जो भी बात है ये हो सकता है कि इसकी वजह से कर दी हो, तो उनको दोनों को अलग कर दिया जाए। तो ये बात तो फैक्ट है कि उन्होंने निकाला नहीं है घर से, इनका ये अपना डिसीजन है। और डिसीजन देखा जाए तो भाई अगर उनको लगता है कि अब बिल्कुल साथ रहना नामुमकिन था या फिर ये कह लो कि वो उनकी ज़िंदगी पे बनाई थी, तो ये सही डिसीजन है। लेकिन अगर उनको ये लग रहा था कि वहाँ रहकर भी गुजारा हो सकता था तो उनको डट कर वहीं रहना चाहिए था अपनी बच्चियों के हक के लिए। क्योंकि देखिए यूट्यूब तो है उनके पास और यूट्यूब का सहारा भी है, और यूट्यूब की जर्नी को आप समझते हो कि आज अच्छा चल रहा है कल कम चल रहा है, क्योंकि डिपेंड करता है व्यूज़ के ऊपर। आज ये इनका मामला चल रहा है, controversy चल रही है, तो आज व्यूज़ भर भर के आ रहे हैं, कल को जब नॉर्मल लाइफ में चले जाएंगे तो हो सकता है उतने व्यूज़ नहीं आए। तो क्या एक अकेली के लिए दो बच्चियों को पालना, अकेली के लिए दो बच्चों का फिर किराया, खर्चा, बिजली, स्कूलिंग, ये सब कुछ करना थोड़ा टफ नहीं हो जाएगा? जबकि उन बच्चों का इतना हक है कि अपने घर में रहकर तो कम से कम किराया और ये सारी चीज़ें जो है ना ये तो नहीं होंगी। बाकी देखो अगर बाहर रहते हो तो सौ खर्चे आपके बढ़ जाते हैं और साथ में फैमिली में रहते हो तो वो खर्चे जो है ना दो जगह की बजाय एक ही जगह पर हो जाते हैं। मेरी इंटेंशन सिर्फ इतनी है। बाकी उन्होंने जो डिसीजन लिया है वो बहुत सोच समझ कर लिया होगा और आगे तक का सोच समझ कर लिया होगा। डेफिनेटली उन पर, उनको अपने ऊपर विश्वास होगा। यही बात हमें समझाते हुए शिवी भी नजर आई थी, जो कि शिवी ने हमें बताया कि वो तीन दिन से यहाँ पर थी, वो परेशान भी थी और बहुत दुखी भी थी, तो उनको भी बहुत सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी ना। बहुत सारी कैलकुलेशन चलती है कि ऐसे करेंगे वैसे करेंगे। और वही हमें सपना की बातों से ही समझ में भी आया था कि मुझे यूट्यूब पे अब इतनी मेहनत करनी है कि मुझे ये सारी चीज़ें निकालनी है। और ख़र्चा इसलिए क्योंकि उनको कमरा नहीं मिल पाया था या ये कह लो कि घर नहीं मिल पा रहा था, क्योंकि वो उनके बजट से बाहर जा रहा था, तो वो कॉन्फिडेंट नहीं थी कि मैं निकाल पाऊँगी नहीं निकाल पाऊँगी। तो देखो घर का किराया हो गया, बिजली हो गई, ग्रॉसरी हो गया, बच्चों का हो गया, डेली नीड्स के खर्चे हो गए, तो वो जो है इतना सब कुछ कर पाऊँगी क्या नहीं कर पाऊँगी, ये भी सारी चीज़ें मन में चल रही है। तो इसी वजह से तीन दिन लग गए उनको लगातार मकान ढूंढते हुए, लेकिन फाइनली उनको मकान मिल गया है, अच्छा घर मिल गया है, वहीं पास में मिल गया है। सहेली का सपोर्ट भी है, सहेली के फैमिली वाले भी बहुत अच्छे हैं, उनके सास ससुर भी हैं। हमें वहाँ उनके ब्लॉग में देखते हुए देखने के लिए नजर आए। वो दोनों तीनों टाइम का खाना वहाँ से बना के भिजवा रहे हैं, क्योंकि अभी नया घर है, शिफ्ट होने में टाइम लग रहा है, एडजस्ट होने में टाइम लग रहा है, क्योंकि कुछ चीज़ें उनके पास हैं, कुछ चीज़ें उनके पास नहीं हैं, तो वो सब खरीदने में भी टाइम लगेगा। तो जिस तरह से केयर से, प्यार से उन्होंने अपनी बहन को, बहन की तरह से बिल्कुल रखा था, वहाँ पर सपना को मोरल सपोर्ट दिया, फिजिकल सपोर्ट दिया, खाना पीना हर तरह से केयर रखा ना, तो भाई वो रिश्ते तो उसने डेफिनेटली कमाए हैं। ताली दोनों हाथों से बजती है, लेकिन ये ऐसे टाइम पर जब आपके साथ कोई ऐसे इस तरह से मजबूत पिलर की तरह से खड़े हो जाओ ना, ये बहुत ही कमेंडेबल है। और वहीं अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो lakhneet lakhneet किस तरह से दूर रहकर उनको सपोर्ट कर रहे हैं, प्रोटेक्ट कर रहे हैं अपनी बहन को, क्योंकि उनकी भी नज़र है उनके चैनल पर। जो लोग उनको गलत गलत सलत बातें बोल रहे हैं, उल्टा सीधा बोल रहे हैं, बददुआएँ दे रहे हैं या टॉर्चर कर रहे हैं या मेंटली टॉर्चर हो रही हैं वो उन कमेंट से, तो वो उनको भी सीख देते हुए नजर आए, क्योंकि वो फिर उसके लिए लीगल एक्शन लेंगे और फिर उन लोगों को मुसीबत में पड़ जाएंगे। तो वो इसीलिए दूर रहकर भी कर रहे हैं, तो वो रिश्ते भी तो सपना ने कमाए ही हैं। तो देखो आज अगर अपने माँ बाप अपने माँ बाप खड़े हुए हैं, साथ में अपना भाई खड़ा हुआ है, तो देखो भाई वो तो उनके सगे हैं, लेकिन जिस तरह से शिवी ने किया, lakhneet कर रहे हैं या और भी लोग उनके सपोर्ट में हैं, हम सब उनके सपोर्ट में वीडियो बना रहे हैं। और यही हमारा मकसद है कि भाई हम हर वीडियो में यही कहते हैं कि जितना हो सके सपना को सपोर्ट करो, जिससे कि उसने जो ये कदम उठाया है अब उस पर वो खरी उतर सके और आगे बढ़ सके। और वो जब भी पॉसिबल हो पाएगा जब ज़्यादा से ज़्यादा लोग उनको सपोर्ट करेंगे और वो अपनी बच्चियों का ख्याल रख पाएगी, क्योंकि बहुत टफ डिसीजन लिया है। अब एक बार ले लिया है, पहले तो मेरे ख्याल से तो मैं जो जितना भाई मैं समझती हूँ, मैं अपनी एज के अकॉर्डिंग मैं ये बताना चाहूँगी या मेरी समझ ये कहती है कि उनको वहीं रहना चाहिए था, पूरे हक से रहना चाहिए था, और अगर बहुत ज़्यादा चीज़ें हो रही थी तो अपने हक के लिए आवाज़ उठानी चाहिए थी और लड़ना झगड़ना चाहिए था। और ये भी चीज़ें करनी चाहिए थी कि मेरी बच्चियों का पूरा राइट बनता है उनके पापा की प्रॉपर्टी में, तो मैं घर से छोड़कर क्यों जाऊं। तो वो उनका जो ये अब एक्स्ट्रा खर्चा हो रहा है वो एटलीस्ट बचता, प्लस उनको एक अकेले का सहारा भी नहीं होता। लेकिन अगर हो सकता है उन्होंने सोचा हो कि उस बेनिफिट को ना देखते हुए जो मेंटली टॉर्चर हो रहा है, जो दिन रात मेरे साथ ये सारी चीज़ें हो रही हैं, उसमें तो वो हो सकता है अपने काम पे भी फोकस नहीं कर पाती, तो ये सोचकर उन्होंने हो सकता है डिसीज़न ले लिया हो, तो हो सकता है ये डिसीज़न उनके लिए ज़्यादा बेहतर हो। ये मेरी अपनी समझ है, आपकी क्या है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको क्या लगता है कि उन्होंने जो घर छोड़ा है वो सही डिसीज़न था या वहीं रहकर अपने हक के लिए लड़ाई करना वो सही डिसीज़न होता। रही बात रिकॉर्डिंग की, लोग रिकॉर्डिंग के लिए बार बार कह रहे हैं कि रिकॉर्डिंग बहुत, मैंने एक लेडी का चैनल देखा, वो तो भाई बहुत बुरा भला कह रही है और लोग उसको बददुआएँ भी दे रहे हैं, बहुत बुरा भला भी कह रहे हैं। तो लोग उसको कह रहे हैं कि तू मर जाए, तेरे बच्चे मर जाए, तेरी लड़कियों के साथ ये हो वो हो, क्योंकि वो बना रही है इनके पेरेंट्स के सपोर्ट में। देखिए सपोर्ट में बनाइए आप बनाए वो तो ठीक है, आपको जो ऑब्जर्वेशन लगा और आपका सवाल भी एक तरीके से देखा जाए तो वो सही है जो कि माइंड में आ रहा है कि आपने एक तरफा बातें सुन ली, लेकिन वो जो एक तरफा बातें सुनी है क्या उससे आपका बिल्कुल समझ में नहीं आया कि मार पिटाई करना, मारना पीटना, प्लस फिर जाकर उसी घर में रहते हुए नहीं बचाना, क्योंकि जितनी देर की रिकॉर्डिंग चल रही है वो चीख रही हैं, चिल्ला रही हैं, किसी और तीसरे पर्सन की आवाज़ आई उसमें? क्यों उसी घर में रहते हुए मार पिटाई हो रही थी, लेकिन ये लोग ना दरवाज़ा बजा रहे थे, ना पूछने जा रहे थे, ना उनको बचाने जा रहे थे, ना रोकने जा रहे थे। ये तो एक दिन की रिकॉर्डिंग है और ना जाने और ऐसी कितनी रिकॉर्डिंग होगी उनके पास।
लोगों को रिकॉर्डिंग पे भी डाउट है कि अब ये रिकॉर्डिंग क्यों लीक करी गई जब वो मर गए हैं। तो ये तो भाई एक सवाल है, क्या दुख था, क्या उसका मन में चल रहा था, क्यों करके वो रिकॉर्डिंग लीक करी गई है। बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि वो रिकॉर्डिंग इसलिए लीक करी गई है क्योंकि उनको वहाँ से निकलना था, क्योंकि वो उस जंजाल से बाहर आना चाहती थी। और बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि वो दुख इतना ज़्यादा था, वो दुख ख़त्म हो ही नहीं रहे थे, क्योंकि जिनकी वजह से वो मार पिटाई हो रही थी वो आज भी उसी घर में रह रहे हैं और आज भी वो वही काम कर रहे हैं। तो वो दुख जो है इतनी बुरी तरह से फूटा है कि वो जो पुरानी चीज़ें हैं वो बाहर निकल कर आई हैं। मुझे नहीं समझ में आ रहा क्योंकि मैं इस टाइम सही बताऊं तो मैं बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न में। उसका दुख है नो डाउट, मुझे उससे पूरी सहानुभूति है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि लोगों की सुनकर, समझकर, कमेंट पढ़कर मुझे भी थोड़ा सा अटपटा लग रहा है, क्योंकि मुझे मिक्स तरह के कमेंट आ रहे हैं। बहुत सारे लोग उनके बूढ़े माँ बाप के लिए जो है बहुत सारी बातें कर रहे हैं, बहुत सारे लोग जो है वो सपना के सपोर्ट में हैं। तो देखो, जो सपना की वीडियो हमने देखी है, रिकॉर्डिंग हमने सुनी है, जो उनके सास ससुर के साथ, साथ जो बातचीत हो रही है वो हमने सुनी है, तो उससे तो फिर वो लगता है ना कि फिर हम क्यों ना सपना पे विश्वास करें। बिल्कुल विश्वास करना चाहिए। और मैं तो ये भी कहती हूँ कि अगर आपकी तरफ की कोई बात है तो आपके पास भी प्लेटफॉर्म है भाई। सपना की मम्मी के भाई मम्मी का भी चैनल है, सपना की फ्रेंड का भी चैनल है, और अब तो अंशु का भी चैनल है। आप बुलाओ अंशु को, आप अंशु के चैनल पर आकर जो है अपनी तरफ की बात कर सकते हो। और नहीं तो कितनी सी देर लगती है किसी को बुला के चैनल क्रिएट करवा लो और रखो आपके अपने सामने की बात। अगर आप सही हो तो, अगर आप में कोई खोट नहीं है तो, अगर आप बिल्कुल बिल्कुल दिल से साफ़ हो और आपने कोई भी जो है जातियाँ नहीं की हैं उस लड़की के साथ, अगर आपका दिल गवाही देता है तो आइए सामने और आप भी अपने सामने का पक्ष रखिए, जिससे कि लोगों को जो है ये क्लैरिफिकेशन मिल सके कि एटलीस्ट है क्या चीज़, क्यों नहीं आपने जाकर वहाँ पे बचाया, क्यों मार पिटाई होती थी, क्यों प्रेगनेंसी में उसको मारा जाता था। आपको नहीं पता था कि आपकी बहू जो है किसी हाल से है। आपको क्या पता होने से पहले कि बच्चा जो है वो लड़का है या लड़की है। तो आपको तो ये था ना कि आपका होने वाला पोता या पोती जो भी है, क्या उसको तकलीफ़ नहीं होती जिस जिस तरह से वो मार पिटाई कर रहे थे? क्या आप उस चीज़ से वाकिफ़ नहीं थे? क्या आपको सुनाई नहीं देता था जब वो चीखती चिल्लाती थी उसको? और आपके सिखाए में आके आप इतना भी हक नहीं रखते थे कि आप अपने बेटे को रोक पाए या उससे जो है किसी चीज़ को कह पाएँ कि तुम प्रेगनेंसी में क्यों मार पीट रहे हो? और इतनी बड़ी रिकॉर्डिंग उन्होंने लीक कर दी, अब तक शांति से क्यों बैठे हैं? आइए ना सामने आके, सामने आके बताइए कि वो रिकॉर्डिंग क्या है, रिकॉर्डिंग का सच क्या है। क्योंकि लोगों को ये सब चीज़ें बड़ी ही कन्फ्यूज़न लग रही है कि इतने सालों बाद जब सूरज जी से उनके जो है मार पिटाई ये सब चीज़ें हुई थी, उसके बाद फिर उन्होंने राजवीर जी से शादी हुई। राजवीर जी जी के साथ वो बहुत ज़्यादा खुश थी, जो कि वो खुद भी बता रही थी कि मुझे वाकई में पत्नी होने का सुख उनसे मिला था और उनसे वाकई में उनको भी बहुत मोहब्बत थी और उनको भी मोहब्बत थी, क्योंकि उनको पता था कि सूरज जी उनके साथ क्या करते थे, तो उन्होंने बहुत लाड प्यार से रखा। तो मेरे ख्याल से तो पुराने जख्म जो है ना वो भर जाते हैं जब आपको प्यार मोहब्बत इतनी ज़्यादा मिलती है कि आपकी उम्मीद से भी ज़्यादा मिलती है। तो फिर आप सडनली अचानक से ये क्या हुआ, लोगों का ये जो सवाल है ना बार बार ये दिमाग में घूमता रहता है कि अब क्यों रिकॉर्डिंग डिलीट की, वो भी सूरज जी की, जबकि वो इस दुनिया को पहले ही छोड़कर जा चुके हैं। और मरने के बाद उस इंसान की छिछा लेदर क्यों कराई जा रही है? लोग ये कह रहे हैं कुत्ता इंसान है, लोग यूँ कह रहे हैं कि वो तो मरने के लायक था, लोग यूँ कह रहे हैं वो तो ऐसा था इसलिए ऊपर वाले ने उसको उठा लिया। देखिए, मरने के बाद किसी को भी इस तरह की बद्दुआएँ जो ना नहीं ही ना ही देनी चाहिए और ना ही देने देना चाहिए। तो लेकिन अब क्या रीज़न रहा भाई मुझे नहीं पता कि क्यों उन्होंने डिलीट किया, क्या ऐसे हालात वापस से आके खड़े हो गए हैं जो रिकॉर्डिंग डिलीट किया। अनटिल वो जब तक उनके पेरेंट्स आकर अब ये सारी चीज़ें ना बताएं कि उस रिकॉर्डिंग में क्या था, ऐसा क्यों था, क्यों वो मार पिटाई करते हुए वो नहीं रोकते थे, या अब रिकॉर्डिंग लीक करने का क्या पर्पस था। क्या इन्होंने भी उनको इतना टॉर्चर कर दिया था कि उस उनको ये डिसीजन लेना पड़ा कि ये जो इतने साल पुरानी रिकॉर्डिंग थी मैं उसको अब लीक कर दूं और उसको मीडिया पे डाल दूं, जिससे कि इन लोगों की जो है सच्चाई वो अब सामने आ, आ सके। क्योंकि अब तक हमने यही देखा है कि जब जब इनकी कोई भी बात हुई है, तो यानी कि जब राजवीर जी की मौत हुई थी तो लोगों ने बहुत परेशान किया था सपना को, ये भी कहा था और इनके सास ससुर पे भी सवाल उठाया था। तो उन्होंने जो है ना अपने सास ससुर के लिए स्टैंड लिया, लड़ाई झगड़े किए हैं, सब कुछ किया है और ये कहा है कि मेरे पेरेंट्स को कुछ कहने की कोई ज़रूरत नहीं है, उनका बेटा हूँ मैं और मैं अभी ज़िंदा हूँ, मैं उन पर आँच नहीं आने दूँगी। तो भाई ये सारी चीज़ें चल रही थी, ठीक है, मैं मानती हूँ कि सब दिन एक जैसे नहीं होते, कुछ दिन दुख के होते हैं, कुछ दिन जो है दर्द के होते हैं, कुछ दिन सुख के होते हैं। और उसने अपनी तरफ से अपने एंड से पूरी कोशिश भी की है कि मैं उनका बेटा बनकर इस घर को जो है संभाल सकूं और सब कुछ कर सकूं। तो फिर उनके पेरेंट्स को ऐसी क्या प्रॉब्लम थी जो अब ये रिकॉर्डिंग लीक करने की नौबत आ गई। आपका क्या कहना है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइए, और आपको इस कन्फ्यूज़न से क्या समझ में आ रहा है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइए। चलिए वीडियो को एंड करती हूँ, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।